તો આ તરફ ઉત્તર ભારતમાં ઠંડી અને ધુમ્મસનો કહેર યથાવત છે અને દિલ્હીમાં આજથી ઠંડી વધવાની આગાહી કરવામાં આવી રહી છે. જમ્મુ કાશ્મીર અને હિમાચલમાં ધુમ્મસ અને ઠંડી વધશે. ઉત્તરપ્રદેશ, હરિયાણા અને પંજાબમાં પણ ભારે ધુમ્મસ જોવા મળશે. માર્ગ, રેલવે અને હવાઈ વ્યવહારને મોટા પાયે અસર જોવા મળી રહી છે. 80થી વધુ ટ્રેન 4થી 13 કલાક મોડી ચાલી રહી છે, ત્યારે 271 ફ્લાઇટ્સના ઓપરેશન પર પણ અસર જોવા મળી રહી છે.
देश की राजधानी दिल्ली में ठंडी का डबल अटैक देखने को मिल रहा है। एक तरफ जहां मिनिमम टेम्परेचर में और ज्यादा कमी हुई है, वहीं पर दूसरी तरफ कोहरे की भी मार दिल्ली वासियों को झेलनी पड़ रही है। खास करके मिनिमम टेम्परेचर की बात करें तो उसमें 2.4 डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई है और आज दिल्ली का जो तापमान है वो 8.4 डिग्री सेल्सियस है। जबकि कोहरे की विजिबिलिटी की अगर बात करें तो फिलहाल दिन का तापमान चढ़ने के साथ ही जो विजिबिलिटी है करीब 400 मीटर हो गई है। लेकिन आ, सुबह 5:30 बजे जो दिल्ली में कोहरे की जो स्थिति थी उसकी विजिबिलिटी जो थी वो 25 मीटर तक पहुंच चुकी थी। फिलहाल आप राष्ट्रपति भवन का नज़ारा देख सकते हैं जो यहां से करीब 300 से 400 मीटर की दूरी पे स्थित है। फिलहाल राष्ट्रपति भवन कैमरे की नज़र से दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी भी फॉग की वही स्थिति बनी हुई है। और ये नज़ारा सिर्फ देश की राजधानी दिल्ली या एनसीआर का नहीं है, बल्कि पूरे उत्तर भारत में इसी तरह की कड़ाके की ठंड देखने को मिल रही है और साथ ही साथ कोहरे की मार भी झेलनी पड़ रही है। खास करके पूर्वी उत्तर प्रदेश से लेकर के पंजाब तक भयानक स्तर पे कोहरा देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से न सिर्फ सड़कों पे आवागमन प्रभावित हुआ है, बल्कि मौसम विभाग की तरफ से एडवाइजरी जारी की गई है और कहा गया है कि बहुत जरूरी न हो तो कम से कम आउटिंग के लिए न जाएं और साथ ही साथ जब सड़कों पे निकलें तो कम से कम फॉग लाइट का इस्तेमाल करें। दिल्ली से कैमरामैन राजू चौहान के साथ मैं अजय यादव, Sandesh News.